गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सबों का हमारे YouTube channel engineer V.K GUPTA CAMPUS पर। तो दोस्तों, आप सबों की इंतजार की घड़ी समाप्त हो रही है और मैथ और रीजनिंग दोनों का न्यू फाउंडेशन बैच 29 नवंबर से स्टार्ट होने जा रहा है। दुर्गा पूजा, दीपावली और छठ पूजा के बाद बहुत सारे छात्रों को इंतजार था न्यू फाउंडेशन बैच का, तो आपके इंतजार की घड़ी समाप्त होने जा रही है। नेक्स्ट ट्यूसडे से यानी 29 नवंबर से आप लोगों के लिए न्यू फाउंडेशन बैच मैथ और रीजनिंग दोनों का 3 से 4 और 4 से 5 पीएम में, यानी मैथमेटिक्स 3 से 4 पीएम, 3 टू 4 पीएम और रीजनिंग 4 से 5 पीएम यानी 4 से 5 बजे एक ही क्लासरूम में एक ही सेंटर पर स्टार्ट होने जा रहा है। तो ये बहुत बड़ी खुशखबरी है। और, और भी क्या खासियत है इस दोनों बैच की, हम लोग अगले कुछ क्षणों में हर एक पहलू पर विचार करने जा रहे हैं। तो आइए देखते हैं। सबसे पहली बात, बैच का स्टार्टिंग डेट क्या है भाई? तो 29 नवंबर, 29 नवंबर 2022। टाइमिंग मैथ का 3 टू 4 पीएम, रीजनिंग का 4 टू 5 पीएम, दोनों एक ही सेंटर पर एक ही क्लासरूम में, ठीक है। स्टार्ट भी होगा और फिनिश भी होगा। तो ये आपके लिए एक बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है कि आप एक ही बार आइए और मैथ रीजनिंग दोनों पढ़कर चले जाइए, ठीक है। और ये बैच ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों मोड में है, यानी हमारे वो बच्चे जो पटना आकर नहीं पढ़ाई कर सकते और उन्हें एक बेस्ट टीचर की तलाश है, बेस्ट कंटेंट की तलाश है, अपडेटेड मटेरियल की तलाश है, तो उन लोगों के लिए भी वो अपने सुदूर क्षेत्र जहां से भी वो आते हैं वहां पर रह के ऑनलाइन मोड में भी पढ़ाई कर सकते हैं, ठीक है। अगर मैं ऑफलाइन की बात करूं तो ऑफलाइन में ये जो बैच है हमारा इस बार, ये भिखना पहाड़ी वाले सेंटर पे स्टार्ट होने जा रहा है। भिखना पहाड़ी वाले सेंटर पे जो हम लोगों का न्यू सेंटर है, जो हेड ऑफिस है, वहां पे स्टार्ट होने जा रहा है। इसलिए इस बार सीट काफी क्या है, कम है, लिमिटेड सीट है, ठीक है।
और उसमें भी बहुत सारे बच्चे ऑलरेडी इनरोल्ड हैं, ऑलरेडी एडमिशन ले चुके हैं। तो आप देर ना करें, जल्दी से जल्दी, जल्द से जल्द अपना सीट बुक करा लें, एडमिशन करा के अपना सीट कंफर्म कर लें, क्योंकि हो सकता है देर करेंगे तो सीट फुल हो जाएगा बाबू, क्योंकि सीट क्या है, लिमिटेड है इस बार। और फिर न्यू बैच के लिए आपको लंबा इंतजार डेढ़ से दो महीने का करना पड़ सकता है, तो देर बिल्कुल ना करें, ठीक है। और क्या खासियत है, क्या आपको इस बैच में मिलने जा रहा है, क्या-क्या होगा, चलिए सिलसिलेवार तरीके से फी स्ट्रक्चर क्या होगा, क्या-क्या फैसिलिटी प्रोवाइड कराई जाएगी, इन सारी बिंदुओं पर हम लोग चर्चा करने जा रहे हैं। सबसे पहले आप मेरे यहाँ मैथ्स पढ़ें या रीजनिंग पढ़ें, आपको फाउंडेशन बैच में बाईलिंगुअल कंटेंट प्रोवाइड कराया जाता है, यानी जो सीबीएसई आईसीएसई बोर्ड के भी बच्चे हैं उनको भी कोई इशू नहीं होने जा रहा है, वो आसानी से कोर्स परचेज करके अपनी सरकारी नौकरी, गवर्नमेंट जॉब की जो उनकी डिजायर है, जो उनका ख्वाब है, उस ख्वाब को वो पूरा आसानी से हम लोगों के साथ, इंजीनियर V.K. Gupta सर के साथ, संजीत सर के साथ कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा, सारा न्यू पैटर्न पे आधारित आपको क्लास कराया जाएगा। जो हमारे पुराने बच्चे हैं उनसे आप पूछें, हमारे यहाँ मटेरियल हमेशा क्या होते रहता है, अपडेट होते रहता है, एकदम अपडेटेड मटेरियल दिया जाएगा आपको। यहाँ तक कि अगर 2022 में भी रिसेंट में कोई एग्जाम हुआ है तो अगले कुछ महीनों में ही वो आपके बुक में ऐड हो जाएगा, और अगर नहीं ऐड है तो उसके लिए आपको अलग से सीट प्रोवाइड कराकर आपको उसके क्वेश्चन करा दिए जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ आप देख भी रहे हैं, हमने लिखा है updated and errorless material, basic to high advance, zero to advance level, यानी आप ssc की प्रिपरेशन करें, रेलवे की करें, बैंकिंग की करें, आपको कोई टेंशन नहीं लेना है। यहाँ पे आपको मैथ रीजनिंग दोनों बेसिक लेवल से, जीरो लेवल से उठाकर एकदम ssc लेवल होते हुए बैंकिंग के पीटी मेंस लेवल से भी एक दो स्टेप ऊपर तक का क्वेश्चन करा दिया जाएगा, ताकि आप एक बार फाउंडेशन बैच ज्वाइन करने के बाद आपको कोई टेंशन ना हो, ना पीटी का ना मेंस का। आप जिस एग्जाम में बैठे आपसे 100% क्वेश्चन क्या हो, सॉल्व, ठीक है। दूसरी बात, हम लोग टाइमिंग से ज्यादा, अगर आप इंजीनियर V.K. Gupta campus को ज्वाइन करते हैं, वीके सर से मैथ पढ़ते हैं या संजीत सर से रीजनिंग पढ़ते हैं, आपके हम लोग ये नहीं देखेंगे कि कौन सा चैप्टर कितना दिन चल रहा है, बस जब तक आप सीखेंगे नहीं तब तक हम छोड़ेंगे नहीं। मैं अगर मैथ की ही बात करूं तो मैथ हमारे यहाँ बेसिक ही डेढ़ से दो महीने पढ़ाया जाता है। ये परसेंटेज आपका डेढ़ महीने के लगभग चलता है। आप अदर जगह से कंपेयर करेंगे, हमारे यूट्यूब पर परसेंटेज का क्लास पूरा दिया भी हुआ है, 35 घंटे प्लस की क्लास है। आप अदर टीचर से कंपेयर करेंगे 6 से 7 घंटे में फिनिश हो जाता है, लेकिन यहाँ एकदम बेसिक से बताते हुए हाई लेवल तक जाया जाता है। फिर हम लोग टाइम नहीं देखते हैं कि ये नहीं है कि 7 घंटे में हमको फिनिश कर देना है, 10 क्लास में फिनिश कर देना, नहीं, बच्चे को एकदम बेसिक से लेकर हाई लेवल तक ले जाना है। फिर क्लास चाहे 20 लगे, 25 लगे, 30 क्लास लगे, 35 क्लास लगे, डजेंट मैटर। उसी तरह रीजनिंग में बैंकिंग वालों के लिए पजल सबसे इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है। और हमें याद आ रहा है कि लास्ट जो बैच है उस बैच में हमने 70 आवर्स प्लस, 70 घंटा प्लस सिर्फ पजल पढ़ाया था, वो भी तब जब क्वेश्चन को नोट करने का समय नहीं दिया गया था, सिर्फ सॉल्यूशन को नोट करने का समय दिया गया था। अगर क्वेश्चन लिखा कर पढ़ाया जाता तो ये और टाइम ले लेता। अब एक एक चैप्टर के बारे में इस तरह से डिस्क्रिप्शन देना तो पॉसिबल है नहीं, बस इतना समझना है कि चैप्टर कोई भी हो, जब तक आप सीखेंगे नहीं तब तक हम छोड़ेंगे नहीं। आप बैंकिंग की तैयारी करो, ssc की तैयारी करो, रेलवे की तैयारी करो, डजेंट मैटर। क्लैट की तैयारी करो, कैट की तैयारी करो, डजेंट मैटर। आपको सिखाएंगे तभी छोड़ेंगे, वो मैथ हो या रीजनिंग, ठीक है। चलिए, आपको सुपर लेवल का कंटेंट दिया जाएगा, सुपर कंटेंट, ठीक है, कंटेंट से नो कंप्रोमाइज। अब थोड़ी सी बात कर ली जाए फी वगैरह की, है ना। अगर फी की बात करें तो मैथ, मैथ का अगर आप, ऐसा नहीं है कि आपको मैथ रीजनिंग दोनों एक साथ पढ़ना ही है, आपको अगर इच्छा है सिर्फ मैथमेटिक्स पढ़ने की, सिर्फ मैथ पढ़ सकते हैं, सिर्फ रीजनिंग पढ़ने का मन है सिर्फ रीजनिंग पढ़ सकते हैं। मैथ का जो फी है वो हमारा है 6600, ठीक है, मात्र 6600 में आप पूरा अर्थमेटिक प्लस एडवांस, है ना, जो करीब 14 से 15 मंथ का सिलेबस है। हाँ, 6 से 8 महीने में मेरे यहाँ मैथ फिनिश नहीं होता है। ये नहीं कि 6 से 8 महीने में उड़ा दिए और फिर उसके बाद फिर से कहीं क्लास करने का जरूरत पड़ रहा है ना, बिल्कुल नहीं। हम लोग टाइम लेंगे, लेकिन ऐसा पढ़ाया जाएगा कि फिर से आपको कहीं दूसरे जगह पढ़ने का मौका जरूरत ना पड़े, और अगर आप वहां का वीडियो देखे भी तो आपको लगे कि इंजीनियर V.K. GUPTA CAMPUS ही क्या है, बेस्ट। ठीक है, तो टाइम लगेगा अगर आपको पीटी मेंस दोनों लेकर चलना है। उसी तरह रीजनिंग की फी की बात करें, ये ऑफलाइन फी की बात है। रीजनिंग की फी की बात करें तो रीजनिंग का फी कितना है, 4500 ऑफलाइन में है। अगर आप इंडिविजुअल एडमिशन लेते हैं तो, यदि आप मैथ रीजनिंग दोनों में कंबाइंड एडमिशन लेते हैं तो आपका ये फी होता है 11,100, ग्यारह हजार एक सौ। लेकिन चूंकि आप दोनों सब्जेक्ट हमारे यहाँ पढ़ रहे हैं तो आपको फी में थोड़ा सा रिवेट दे दिया जाएगा और आपका ये एडमिशन पंचानवे सौ के अप्रॉक्स कर लिया जाएगा। ठीक है, समझ में आ रहा है? ये हो गई ऑफलाइन फी की बात। यदि मैं ऑनलाइन की फी स्ट्रक्चर की बात करूं, ऑनलाइन की, तो ऑनलाइन का फी जो होगा वो आपका बाबू ऑनलाइन का, ऑनलाइन का मैथमेटिक्स का जो फी होगा वो मैथ का वो होगा 2500, 2500 रुपया। और रीजनिंग का जो फी होगा वो होगा 1250 रुपया। इसके साथ एक हम आपको जैसे मैथ रीजनिंग ऑफलाइन में है उसी तरह ऑनलाइन में एक कॉम्बो बैच भी देंगे, जिस बैच में आपका मैथ रीजनिंग दोनों एक साथ रहेगा। और उस बैच का फी फिर ये जो 3750 हो रहा है, 3750 रुपीज जो हो रहा है, ये हो जाएगा मात्र कितना, 3000। ठीक है, यानी 750 रुपए का बचत। ठीक है, यानी मैथ के फी में 500 और ऐड कर दिया जाए तो मैथ के साथ रीजनिंग भी, वो भी सुपर क्वालिटी का, सुपर लेवल का, बैंकिंग लेवल का। ठीक, तो इससे अच्छा और क्या चाहिए।
हाँ, अब आप ऑनलाइन क्लास हमारा ज्वाइन कैसे करेंगे? तो आप जाएंगे प्ले स्टोर पे, आप जाएंगे प्ले स्टोर पे और प्ले स्टोर पे जाकर टाइप करेंगे exam mantra, exam mantra type करेंगे, हमारा ऐप इंस्टॉल करेंगे, उसको रजिस्टर्ड करेंगे और वहां पे जैसे ही जाएंगे आपको ये मैथ रीजनिंग का special special three to four P M और फोर टू फाइव पीएम का बैच दिख जाएगा और एक कॉम्बो भी दिख जाएगा तीन से पांच पीएम। आप आसानी से जाकर उस कोर्स को परचेज कर सकते हैं और ऑनलाइन में इनरोल हो सकते हैं। और बिल्कुल ऑफलाइन बच्चों की तरह ऑनलाइन में भी बच्चों को बड़ा इंटरेस्ट आता है। जो बच्चे ऑलरेडी पिछले कोर्सेज में इनरोल हैं उनसे बात होती है या वो जब मैसेज करते हैं लाइव क्लासेस के दौरान तो पता चलता है कि वो भी ऑनलाइन को ऑफलाइन की तरह ही इंजॉय करके पढ़ाई कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पढ़ाई ही उसी तरह से होगा क्योंकि आपको इंटरेस्ट आना ही आना है, तो इंजॉय करते हैं। तो आप लोग भी जो बच्चे बिल्कुल टेंशन फ्री होकर क्लास को ज्वाइन कीजिए, इंजॉय कीजिए और अपने सपने को, अपने माता-पिता के सपने को, अपने गुरुजनों के सपने को साकार कीजिए। और एक सीट कैंपस में नहीं बल्कि जो जिस जॉब में आप जाना चाहते हैं वहां पे एक सीट अपना कंफर्म कीजिए, ठीक है। तो ध्यान रहे 29 नवंबर 3 से 5 पीएम, ये हो गई ऑनलाइन की बातें, ठीक है। इसके अलावा मैथमेटिक्स में आपको समय समय पर सर के द्वारा, सर के द्वारा, V.K सर के द्वारा फ्री में टेस्ट सीरीज कराया जाएगा। सर की जब इच्छा होती है, जैसे अभी इच्छा हुई थी तो सर ने फाउंडेशन बैच के बच्चों के लिए एक मंथ दो मंथ टेस्ट फ्री करा दिया था ताकि उनका पूरा रिवीजन हो सके, उसका कुछ पैसा नहीं लिया जाता। और उसी तरह रीजनिंग में हमारे द्वारा दिया जाएगा क्या, डीपीएस, डेली प्रैक्टिस सेट। ये क्या है भाई? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। यदि रीजनिंग में आप सिर्फ डीपीएस पे फोकस कर लिए बाबू, तो आप रीजनिंग के मास्टर बनकर निकलोगे, ये हमारी गारंटी है।
क्या होता है, फर्स्ट डे जो पढ़ाई हुआ उससे 10 क्वेश्चन जाकर डीपीएस 1 बनाइए। सेकेंड डे जो पढ़ाई हुआ उससे फिर 10 क्वेश्चन जाकर घर पे बनाइए। लेकिन ये सेकेंड डे का जो डीपीएस में 10 क्वेश्चन होगा, ये 10 क्वेश्चन सिर्फ दूसरे दिन जो पढ़ाया गया उससे नहीं होगा, पहला और दूसरा दिन जितना पढ़ाया गया दोनों मिलाकर होगा। इसी तरह अगर आप 10 क्लास मेरे यहाँ कर लिए तो 10वां क्लास पढ़ाने के बाद घर जाकर जो डीपीएस 10 का 10 क्वेश्चन बनाइएगा, इस 10 क्वेश्चन में सिर्फ 10वां क्लास का 10 क्वेश्चन नहीं होगा, फर्स्ट से 10 क्लास तक जो पढ़ाया गया वो 10 क्वेश्चन होगा। समय बढ़ेगा, क्लास बढ़ेगा, डीपीएस में क्वेश्चन की संख्या बढ़ेगी। जैसे एक महीना पढ़ लेंगे तो डीपीएस 30 बनाइएगा घर जाकर, इस डीपीएस 30 में एक महीने में जितना पढ़ाई हुआ उससे अब 10 क्वेश्चन नहीं, कितना क्वेश्चन होगा, 15 क्वेश्चन। इससे होगा क्या, और ये पूरे 7 से 8 महीने के क्लास में हम आपको 300 प्लस डीपीएस देंगे, 300 प्लस। तो क्लास के साथ साथ आपका सेट प्रैक्टिस भी चलता जा रहा है बाबू। और, और क्या होगा, आप पहला दिन जो पढ़ रहे हैं वो डीपीएस के माध्यम से आपका डेली रिवीजन हो रहा है, तो आपको घर जाकर कॉपी खोलने की भी जरूरत नहीं पड़ेगी, आपका रिवीजन होता जाएगा। और मैथ में ये चीज कैसे किया जाएगा, तो समय समय पर सर के द्वारा क्या किया जाएगा, फ्री में टेस्ट सीरीज चलाया जाएगा अलग टाइम पे, वो सिर्फ आपके लिए होगा। यानी आपकी पढ़ाई की टेंशन आपको तो है ही, हम लोग भी आपके लिए कम चिंतित नहीं होते हैं और समय समय पर इस तरह की चीजों को आपके लिए लाते रहते हैं ताकि आपका पढ़ाई अच्छे से चलता रहे। ठीक है, तो विशेष बात हम लोग क्लास में करेंगे। फिर से लास्ट में मैं यही बोलूंगा, ssc की तैयारी करनी है, रेलवे की, बैंकिंग की, किसी भी चीज की तैयारी करनी है, मैथ और रीजनिंग में टेंशन नहीं लेना है। आपको एकदम बैंकिंग लेवल तक पढ़ाया जाएगा। 3 महीने के आसपास तो आपको पजल ही पढ़ाया जाएगा। और बैंकिंग के मैथ में भी जो भी चैप्टर हैं, बेसिक, बेसिक का मतलब क्या, सिंप्लीफिकेशन, अप्रोक्सीमेशन, सारा बेसिक में ही है। आप यहाँ का बुक देखेंगे, अगर इंक्वायरी में आएंगे तो, या ऑनलाइन वाले बच्चे किसी से पूछेंगे, हम लोग से संपर्क करेंगे। आपको बैंकिंग में जो सिंप्लीफिकेशन और अप्रॉक्सीमेशन पढ़ना होता है वो आपको बेसिक में ही मिलेगा और वही दो महीने ढाई महीने पढ़ाया जाएगा। तो बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है, ना ssc वाले को, ना रेलवे वाले को, ना बैंकिंग वाले को। यहाँ का रिकॉर्ड भी बहुत अजीबो गरीब है। बैंकिंग में, रीजनिंग में बच्चे 35 में 35, 40 में 40 लेकर आते हैं, मैथ में बच्चे लेकर आते हैं और सीजीएल मेंस में 200 में नॉर्मलाइजेशन के बाद उनका स्कोर 205 हो जाता है। तो आप बिल्कुल टेंशन ना लें, एकदम क्लास को ज्वाइन करें, एंजॉय करें। याद रहे 29 नवंबर से 3 से 4 मैथ, 4 से 5 रीजनिंग, ऑनलाइन भी और ऑफलाइन भी। ऑफलाइन भिखना पहाड़ी वाले सेंटर पे सीट बहुत कम है, इसलिए जल्द से जल्द अपना एडमिशन करा लें और क्लास को एंजॉय करें, मेहनत करें, हम और आप दोनों मिलकर मेहनत करें और अपना एक सीट कहां जिस जॉब में आप जाना चाहते हैं वहां पे पक्का करें। Thank you so much. फिर मिलेंगे हम लोग किसी अगले इंफॉर्मेशन के साथ या कुछ अलग क्लास के साथ। Bye bye.